नमस्का दोस्तों मैं हूँ आप सबकी दोस निगधा और फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सबको आप सबकी अपनी चैनल हिंदी क्लास से निगधा पर दोस्तों आज की आलोशना की विशय हमारी है प्रमुक आलोशनात्मक रितियां जो की आधारित है हमारे पुर्व मध्य काल यानि कि भक्तिकाल के सखा यानि कि ज्ञानाश्रेश सखा जिसे हम संत्य काव्यधारा के नाम से भी जानते हैं उसके प्रमकविक कविरदास्ची के उपर रचित होने वाली सारी के सारे अलुशनात्मक किताबों के बारे में यानि कि ग्रंथों के बारे में आज हम बात कर और हाँ दोस्तों उसके बाद मैं आपको इसी दो ट्रीक्स दूंगी जिसको याद रखने के पाद आपको कवेर दास्ची के उपर रचेत होने वाली सारे के सारे अलुषनात्मक ग्रंथ और उनके रचनाकारों के नाम ही फटक से याद रहे जाएंगे और आपको अलग से पिरव्य बादे आकाल याने कि भक्तिकाल के ज्ञाना EE अनिकी शन्त काव्याधरा के प्रतिनिधी याने कि प्रमक कवी कवेरतास्ची के उपर आधारित है कि यहाँ पर दो कुलंब है एक कुलंम में किताबों यानिकी ग्रांतों के नाम है जो की लिप साइड में है और राइट साइड में है हमारी रचनाकार के नाम तो चलिए जानते हैं कौन-कौन है कौन-कौन से रचनाकार है और पुस्तक कौन-कौन सी है तो पहला है कवीर कवीर नाम की अलुशनात्मकृति है आचार्य हजारी प्रसाद दिवेदी जी क याद रखिए कवीर के रचनाकार है आचारी हचारी प्रसाद वेदी और पही नाम कवीर आता है विजय अंद्रसना तक की तो यहाँ पर जब नेम सेम होती है दोस्तों तो आपको याद रखने की थोड़ी सी मुस्किल हो जाती है पर घबराने की कोई जुरूत नहीं कभी भी हैं यहाँ पर उनके रचनाकार की जो नाम दिया जाता है एक साथ नहीं दिया जाता है तो आपको याद रखनी हें कवीर नाम की जो पुस्तक है jsुं की सेम कवीर के नाम के दो इंद्रसना तक फिर आता है कवीर की विचारधारा के रचनकार है गोविंद त्रिगुनायत याद रखे कवीर कवीर नाम से दो रचनकार है अचारी हजारी प्रसादिवेदी और विजय एंद्रसनातक और कवीर की विचारधारा के रचनकार है गोविंद त्रिगुनायत फिर नाम आता है इसके रचनाकार है राम जी लाल यांद रहेलह का रहस्यवाद के रचनाकार है ड़क्तर एक नई दृष्टे जिसके रचनाकार है डक्टर रभुबंस मैं और एक बाद आपको बोल देती हूं दोस्तों याद रखिए कवीर कवीर नाम से दूनों रचनाकार हैं कवीर नाम के दो पुस्तके हैं यानिकि दो ग्रंथ रचित हैं कवीर के नाम से आचरी हजरी प्रसादिवेदी और विजय अष्चा पिंद्रसना तक फिर आता है कवीर की विचारदार जिसके रचनाकर हैं गोविंत्रि गुनायत फिर आता है कवीर का रहस्यवार जिसके रचनाकर है कविर साहित्य की परक जिसके रचनाकार है परसु राम चत्रुवेदी कविर अकेला के रचनाकार है डक्तर रमिस चंद्रमिस्र कविर एक नई दृष्टी के रचनाकार है डक्तर रगुबंस तो दोस्तों यहां तक तो आपको पता चली गया है कि कौन-कौन से अलोचक हैं जिन्होंने की हिंदिशार्तिक एक शेत्र में कविर दास्त के जैसे प्रमुक कवि के बारे में अपने अलोचनात्मक्रतियों को समर्पन किया हुआ है तो अब बारी है उन दो ट्रिक्स की जिनक जिनकी जरुरत बहुत ज़़ा है क्योंकि 8 अलोचक है और 8 उस्तके हैं जिनको रटना बहुत ज्यादा मुस्किल का काम भी हो जाता है कभी कभी याद भी नहीं रहता तो ट्रिक्स के माधियम से हम आसाने से याद कर सकते हैं आपको उन्हें रटने के वजह अगर आप इन यानिकि दो sentence व्यालो आप याद कर लेते हैं तो आपको आसानी से नाम किताबों के आप हो जाएगी तो देर किस कर दोट चलिएए वन ze चैनल को देख लेते हैं तो रिधार आप वालो डरोकता हैं और बात करें भी तो फी हो फिसक थोड़ी उन ग्रंथों के साथ और उनकी रचनाकारों के साथ तो पहला जो ट्रीक है पहली जो ट्रीक है वो है पुस्तकों को याद रहने की चलिए दिखते हैं क्या ही यह सेंटेंस घबरान की कोई जरुरत नहीं है बहुत ही आसानी एक बात पढ़ लेंगे तो हो जाएगा कवेर दर् साहित्य परक होने से उनके रहस्यवाद के उपर एक नई दृष्टी हमें मिलती है जो कवीर को उस समय के अकेला ही समाज सुधारक का दर्जा दिलाता है या फिर दिलाती है तो उचलिए जान लेते हैं किस हिसाब से हम यहां पर पुस्तकों को याद कर पाएंगे देखी य फिर ठों के करें तो कवीर दर्शन को समझने के लिए तो झालिय से अकंपड़की नामसिए हूँ यहां पुस्तक का अनवाण में कुशोप Maisa और दर्शन से आजाता है आपका कवीर दर्शन जो की रामजी लाल की समुन से कबिर दर्सन से अपकी दो पुस्तकें आ जाती है, कबिर और कबिर दर्सन, कबिर की रचना का है आचारिया हजारी प्रसार दिवेदी और विजयान रचनातक और कबिर दर्सन की है रामजी लार, यहाँ पर हो गया क्लिया कविर दर्सन को समझने के लिए हमें कविर की विचारधारा को भी समझने की जरूरत है कविर की विचारधारा किसकी रचना है गोविन त्रिगुनायत तो कविर की विचारधारा को भी समझने की जरूरत है कविर की विचारधारा गोविन त्रिगु रज noémie कबेर साहितिये की परक कभे की विचारधारा लंग राम जेलाल इंगे के सहित्य के परक के से उनके रहस्यवाद के उपर उपर एक नई द्रिष्टी हमें मिलती है उनके रहस्यवाद से क्या हो गया रहस्यवाद से हमारा हो जाता है कबीर का रहस्यवाद जो की है डॉक्टर राम कुमार बर्मा की रहस्यवाद के उपर एक नई द्रिष्टी नई द्रिष्टी से आ ज के रचना है उनकी रहस्यवाद कविर के की रचना है डॉक्र राम कुमार बर्मा करने रचना है हमें मिलती है जो कविर को उस समय में अक्यला ही समाव थारक का दर्जा दिलाता है अक्यला से क्या हो जाएगा किकला से कभीर अकेला जो कि किसकी रचना है डक्टर रमेश चंद्र मिस्ट जी की रचना है यह हो गया हमें हमारी पुस्तकों को याद रखने की ट्रिक अभे हम बात करएंगे रचनाकारों को किसे सबैंग тебе कि तो दूस्तों यहाँ पर आप सब और जिसको में डीप ली रह लिखी हूं वह रचनाकार की नाम यानि कि वहां पर ही चुपा हूआ है तो पहले sentence को पड़ लेते हैं सक्ति की प्रसाद में रावन से विजय प्राप्त करने के बाद रागुवन्स के नंदन राम जी जिनहें की स्वायंग गोविंद और वर्सु राम के अवतार माना जाता है उनकी विजय गाथा गाउं के मंदीर में पंडित रमेश्चंद्रमिस्र सुना रहे हैं तो चलिए जानते हैं कि सबसे यहां पर अलूचक यानिकी रचनागार के नाम चुपा हुआ है तो सक्ति की प्रसाद म प्रसाद में सव रावन से विजय प्राप्त करने की बाद विजय से आ जाएंगी विजय इंद्रसना तक हजारी प्रसाद अदिवेदी और विजय इंद्रसना तक दोनों की किताब जो है वो है कवीर अलूचनात में ग्रांथ है कवीर एक ही नाम की दो किताबें यानिकी द नंदन राम जी रघुबंस से आ जाएंगे हमारा डक्टर रघुबंस और डक्टर रघुबंस की किताब क्या है कवीर एक नई दृष्टी याद रखें डक्टर रघुबंस की किताब कर नाम है कवीर एक नई दृष्टी रघुबंस के नंदन राम जी से हमारे दो नाम आ ज की जो अलुशनात्मक ग्रांथ है वह कवीर का रहस्य बाद राम जी चिन्य की स्वयन गोविंध और पर्षू राम के अवतार मना जाता है स्वयन गोविंध, गोविंद से आ जाते हैं हमारे कौन आ जाते हैं आ Marsh गोविंध, गोविंध, जिनकी रचना है कविर साहितिय की परक के अबतार मना जाता है परसुराम के अबतार मना जाता है उनकी विजयगा था गाम के मंदिर में पंडित राम चंद्र मिश्र सुना रहे यहां पर तो रमेश चंद्र मिश्र सुना रहे यहां पर तो रमेश चंद्र मिश्र को समझाता ह और उनका जो अलुशनात्मक ग्रांथ है वो है कबीर अकेला दोस्तों उमीद है आज की वीडियो आपको जरू पसंद आई होगी अगर आपको कोई भी सवाल मुझसे पुशनी हो तो आप मुझे मेल कीजिए मैं वादा करती हूँ आपकी इमेल की जरू रिप्लाइ दूंगी और हाँ दोस्तों सिर्फ इमेल की जरिये ही क्यों आप फेस् से पोश्ट करती रहती हूं जो कि आपको फायदा पहुंचा सकता है और सिर्फ वीडियो में जो चर्चा हो रही है उसके अलावा भिन भिन उस्तकों से भिन भिन नोर्स में बनाकर वहां पर पोश्ट करती रहती हूं तो मेरे हिसाब से आपको वहां पर मतलब मेरी फेस्ब